मानुगे करुणा की तिव्य चमक पार के लेखक सर्विश्वर दयार सक्सेन हैं जिनोंने पेल्जिम में जन में फादर कामील बुलकी के व्यक्तित्व यानि परस्नालिटी और जीवन का पहुत ही खुपसूती से वर्णन किया है फादर एक इसाई सन्यासी थे लेकिन वो आम सन्यासियों जैसे नहीं थे भारत को अपना देश और अपने को भारती कहलाने वाले फादर कामील बुलकी का जन बेल्जिम के रेंप्स चेपर शेहर में हुआ था जो गिर्जों, पादरियों, धर्मगुरों, संतों की भूमी कहा जाता है, लेकिन उन्होंने अपने कर्मभू में भारत को बनाया, फादर का मील बुलके ने अपना बच्पन और जवानी के प्रारंबिक साल रेंप्स चेपर में बिताई थे, फादर बुलके के पिता एक वेफसाई थे, एक बिजनसमेन थे, जबकि एक भाई पादरी था और एक भाई परिवार के साथ रह कर काम करता था, उनकी एक जिद्धी बेहन भी थी, जिसकी शादी काफी देर से हुई थी, फादर का मील बुलके ने इंजिनिरिंग के आखरी साल ही पढ़ाई छोड़ कर सन्यास धारर कर लिया था, उन्होंने सन्यास धारर करते वक्त भा दरसल फादर भारत और भारती संस्कृति से बहुत ही जादा प्रभावित थे, इसलिए उन्होंने पादरी बनते वक्त ये शर्त रखी थी, फादर बुलके सन्यास धारण करने के बाद भारत आ गए, फे यहीं के होकर रह गए, वो भारत को अपना ही देश मानते थे, रहती थी, जिसके पारे में वो अपने दोस्त डॉक्टर रगुवंच को बताते थे, भारत में आकर उन्होंने जिस सेट संग में दो साल तक पादियों के बीच रहकर धर्मचार की पढ़ाई की, फे नौ-दस साल वो दारजलिंग में रहकर उन्होंने पढ़ाई की, इसके साथ ही उन्होंने प्रयाग विश्व विद्याले की हिंदी विभाग में सन 1950 में राम कता उत्पत्ती और विकास विशय में शूद भी किया, फादर बुलके ने मातरल लिंग की प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का हिंदी में नील पक्षी के नाम से अनुवाद किया, बा रेजी हिंदी शब्द कुष भी तयार किया और बाइबल का भी हिंदी में नुवाद किया, उनका हिंदी के प्रती बहुत ही जदा प्रेम था, इस बात को जहलकाता है, जहरबाद बीमारी के कारण उनकी 73 वर्ष की उम्र में उनका दिहान्ट हो गया, फादर बुलके भारत में लगबक 47 वर्षो तक रहे, इस बीच वो सिर्फ तीन या चार बार ही अपनी मात रभू में बेलजिम गए, सन्यासी धर्म के विपरीद फादर बुलके का लेखक से बहुत ही जादा आत्मे संबंद था, फादर लेखक के पारिफारिक सद्द से जैसे ही थे, लेखक का परिचे फादर बुलके से इलाभाद में हुआ था, लेखक फादर के व्यक्तित्व से काफी प्रभावे थे, लेखक के अनुसार फादर वादसल्ले और प्यार के साक्षर मूर्ती थे, वो हमेशा लोगों को अपने आशिरवाद से भर देते थे, उनकी दिल में हर किसी के लिए प्रेम, अपना पन और दया भाव था, वो लोगों के दुख में शामिल होते और उन्हें अपना मधर वचनों से संतावना देते थे, वो जिससे एक बार रिष्टा बनाते उसे जीवन भर निभाते थे, फादर की दिली तमन्ना हिंदी को राष्ट भाष्या के प्रित होकर हुई, लेखक उस वक्त भी दिली में रहते थे, लेकिन उनको फादर की बिमारी का पता समय से नहीं चल पाया, जिस कारण वो मृत्यों से पहले फादर बुलके के दर्शन ही नहीं कर पाए, इस बात का लेखक को कहरा अफसोर्स था, 18 अगस 1982 की सुबा 10 बजे कश्मीरी गेट के निगल सन कबरगा में उनका ताबुच पादियों, रगवन्श जी के बेटे राजेश्वर सिंग द्वारा उतारा गया, फिर उस ताबुच को पेड़ों की खाई च्छाव वाली सड़क से कबर तक ले जाया गया, उसके बाद फादर बुलके के मृत शरीर को कबर में उतार दिया गया, राजी के फादर पासकल तियोना ने मसीही विदी से उनका अंतिम संसकार किया, और सब ने नम आखों से फादर बुलके को अपनी शौधाजली अर्पित की, उनके अंतिम संसकार के वक्त वहाँ हजारों लोगे जिन्होंने नम आखों से फादर बुलके को अपना अंतिम शौधाजली दी, लेकक कहते हैं कि जिस इंसान ने जिन्दगी बढ़ दूसरों को वाजसले और प्रेम का अमरित पिलाया और जिसकी रुगों में तूसरों क्ले मिठास भरे अमरित के अलावा और कुछ नहीं था उसकी मृतिव जहराबाद से हुई, ये फादर के प्रती उपर वाले का घूर अन्या है, लेकक ने फादर की तुलना एक ऐसे च्छायादार पेड़ से की है, जिसके फल, फूल सभी मीठी मीठी सुगंद से भरे रहते हैं, और जो अपने श्यरण में आने वाले सभी लोग सबसे बहुत अलग थे, प्राणी मात के लिए उनका प्रेम और वातसले, उनके व्यक्तित्व को मानवी करूणा की तिव्य चमक से प्रकाश्मन करता था, लेखक के लिए उनकी स्मृति, उनकी यादे किसी यग्य के पवित्र अगनी की आज़ की तरह हैं, जिसकी तपन वो हमेशा महसूस करते रहेंगे,